दोस्तो नमस्कार मैं हूँ दीपक भाम्बरी और इस समय मैं हूँ सोलन वैली में चारो तरफ से पहाडों ने हमें घेरा हुआ है और दोस्तो मैं जब भी हिल्स में आता हूँ हमेशा बहुत एक्साइटेड होता हूँ, बहुत मोटिवेटेड होता हूँ क्योंकि इन पहालों में छुपा है जीत का मंत्र, हाँ दोस्तों इन पहालों में छुपा है जीत का मंत्र, क्या इन पहालों ने इस दुनिया की बहुत सारी परिशानिया नहीं जहली होंगी, इन पहालों ने लगातार तुफान जहले होंगे, आंधिया जहली होंगी, बारिश जेली होगी पता नहीं कौन-कौन सी मुसीबत जेली होगी उसके बावजूद ये पहाड अडिग हैं डटे हुए हैं और दोस्तों यही कामियाबी का सबसे बड़ा मंतर है इस दुन्या में जो भी लोग कामियाब हैं दोस्तों उन्होंने एक डिसीजन लिया और उस डिसीजन पे डटे रहे, अडे रहे, तब तक अडे रहे, जब तक वो अपनी फिल्ड में बुलंदी पर नहीं पुholच गए। दोस्तों, हमेशा पहाड ये संदेश देते हैं, जीटेगा वही, जो हार मानने को टालता चला जाएगा, मैं repeat कर रहा हूं जीतेगा वही जो harm मानने से इंकार करेगा और harm मानने को टालता चला जाएगा हो सकता है कितनी सारी कोशिशें उसे नाकामियाब कर रही हूं लेकिन हर नाकामियाब कोशिश के बाद अगर आपका दिल कहता है एक कोशिश और एक प्रयत्न और एक effort और और दोस्तों यही इस दुनिया में कामियाबी का सबसे बड़ा मंत्र है इन पहालों की तरफ देखिए अडिग रहिए डटे रहिए हर मुसीबत का सामना करते रहिए और हर्याली भर्याली आपकी जिन्दगी में आती रहेगी हर कामियाबी अडिग रहने से डटे रहने से और हार मानने को तालने से ही शुरू होती है दोसे एक छोटा सा संदेश उमीद करता हूँ कि आपको पसंद आया होगा wish you all the best, God bless you thank you very much, और जहन